डीयू में दो साल बाद ऑफलाइन परीक्षाएँ शुरू। सोमवार को विभिन्न कॉलेजों में हुआ दोहराव परीक्षा का आयोजन। कोरोना महामारी के कारण दो साल तक बंद रहे दिल्ली विश्वविद्यालय में ऑफलाइन परीक्षाओं की शुरुआत हो गई है। इसी कड़ी में सोमवार को डीयू के विभिन्न कॉलेजों में आवश्यक दोहराव की परीक्षाओं का आयोजन किया गया। डीयू के परीक्षा डीन डीएस रावत के मुताबिक एक या एक से अधिक विषयों में उत्तीर्ण अंक प्राप्त नहीं करने वालों के लिए सभी कॉलेजों में सुचारू रूप से परीक्षाएँ आयोजित की गई। हालाँकि अधिकांश पाठ्यक्रमों के लिए परीक्षाएँ 11 मई से शुरू होंगी। रावत के अनुसार हमने दो साल के अंतराल के बाद ऑफलाइन परीक्षा आयोजित की है, इसलिए सभी इंतजाम सावधानी पूर्वक किए थे। श्रीराम कॉलेज ऑफ कॉमर्स की प्रिंसिपल सिमरत कौर के अनुसार केवल पाँच छात्रों ने अपना कंपार्टमेंट उत्तीर्ण करने के लिए परीक्षा दी, जबकि मिरांडा हाउस में एससीएस छात्रों की संख्या सिर्फ दो थी। मिरांडा हाउस की प्रिंसिपल विजय लक्ष्मी नंदा के मुताबिक मंगलवार को करीब 45 छात्र परीक्षा में बैठेंगे। सोमवार और मंगलवार को ईआर परीक्षा आयोजित होंगी, जबकि बुधवार से दूसरे और तीसरे वर्ष के छात्रों की परीक्षाएँ शुरू होंगी। रामजस कॉलेज की प्राचार्य मनोज खन्ना के मुताबिक सुबह की पाली में केवल दो छात्रों ने परीक्षा दी है। बकौल रावत, विश्वविद्यालय ने दबाव को कम करने के लिए छात्रों को 30 मिनट का अतिरिक्त समय और एक अतिरिक्त प्रश्न देने का भी फैसला किया है। उन्होंने कहा कि हम पूरी तरह से जानते हैं कि छात्र लंबे समय के बाद परीक्षा देने के लिए घबराए हुए हैं और तनाव में हैं। उनकी हर संभव मदद की जा सकती उनकी हर संभव मदद की जा रही है। रावत ने कहा कि विश्वविद्यालय दूसरे और तीसरे वर्ष के छात्रों के लिए भी परीक्षा आयोजित करने के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि जो छात्र कोरोना संक्रमित हैं या उन्हें परीक्षा के दौरान क्वारंटीन से गुजरना पड़ा है, उन्हें बाद की तारीखों में परीक्षा देने के लिए कहा जाएगा। रावत के मुताबिक 11 मई से अधिकांश कोर्स की परीक्षाएँ होंगी। परीक्षा का ऑफलाइन मोड से आयोजन होगा। हमें प्रश्न पत्रों और उत्तर पुस्तिकाओं की व्यवस्था करनी होती है, क्योंकि उन्हें कॉलेजों तक पहुंचने के लिए समय पर पहुंचाना होता है। इस प्रक्रिया में सभी कोविड प्रोटोकॉल का पालन किया जा रहा है। ऑफलाइन परीक्षा में छात्रों व शिक्षकों की सुरक्षा के लिए कॉलेज कोरोना नियमों का पालन कर रहे हैं। मिरांडा हाउस के प्रिंसिपल विजय लक्ष्मी के मुताबिक हमने हर जगह सैनिटाइजर रखे हैं और परीक्षा में बैठने वाले छात्रों के बीच सुनिश्चित करने के लिए कदम उठा रहे हैं। छात्रों से कहा है कि वे अपनी पानी की बोतलें खुद लाएं। उन्होंने कहा कि हम नर्सों और डॉक्टरों की उपलब्धता सुनिश्चित करेंगे। वहीं रामजस कॉलेज के प्रिंसिपल मनोज खन्ना के मुताबिक कोरोना नियमों का पालन कराने के लिए नई इमारत में परीक्षाओं का आयोजन किया जा रहा है, जबकि पुरानी इमारत में कक्षाएं चल रही हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.